नमस्ते दोस्तों, मैं मौर्य वर्षा आपके अपने YouTube channel पर स्वागत करती हूँ। आज हम राजा भोज का सपना इस कहानी को देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं राजा भोज का सपना इस कहानी को। इसके लेखक है राजा शिवप्रसाद सिंह जी और इस कहानी को कोई कोई इसको निबंध विधा की रचना भी कहते हैं। तो कहानी कला की दृष्टि से इस कहानी में थोड़ा सा जो कथ्यात्मक हम बोल सकते हैं या वर्णनात्मक जो परिवेश आना चाहिए वो नहीं आता, इसलिए शायद इसको कोई कोई निबंध भी कहता है। तो ये कहानी कला की दृष्टि से खरी उतरती है या नहीं उतरती, इस कहानी को हम देखने के बाद ही पता चलेगा। राजा भोज का सपना इस कहानी का जो प्रकाशन है या रचना काल है 1905 में इसका रचना काल आता है। इसके लेखक राजा शिवप्रसाद सिंह जी हैं और इस कहानी की जो शैली है वर्णनात्मक है। अब इस कहानी में जो प्रमुख पात्र आते हैं उनका परिचय हम पहले देख लेते हैं। प्रथम पात्र है जिसके जीवन पर या जिनके ऊपर ये कहानी वर्णित है, उनका नाम है राजा भोज। ये प्रमुख पात्र है इस कहानी का। दीवान सत्य, सत्य यानी एक दिव्य शक्ति है जिसको सत्य कहा गया है। पंडित और परदेशी, इस तरह कुछ प्रमुख नाम या पात्रों के नाम इस कहानी में आते हैं। वैसे ये वर्णनात्मक है, संवाद बहुत कम जगह पर आते हैं, ज़्यादातर सत्य और राजा भोज के बीच ही हमें संवाद दिखाई देते हैं। ठीक है, अब इस कहानी का जो विषय है वह विषय इस तरह है। एक दानशूर राजा की ये कथा है। निस्वार्थ होकर कर्म करना चाहिए व्यक्ति को, यह हमें इस कहानी से पता चलता है। भगवान को शुद्ध मन से पुकारने पर भगवान मिल ही जाते हैं। सब कर्मों का हिसाब रखने वाला मनुष्य नहीं है, लेकिन भगवान हमारे सभी कर्मों का हिसाब रखता है, पाप पुण्य का हिसाब रखता है, वो इसमें आता है। अभिमान और अहंकार से भगवान कभी मिलते नहीं हैं और भगवान को ढूंढने की कोशिश कितनी भी की जाए वो नहीं मिलते। अगर हम सिर्फ दिखाने के लिए करते हैं, दिखावटीपन ज़्यादा रहता है जीवन में, तो असल में वो पाप ही होता है, पुण्य नहीं होता। पुण्य कमाने के लिए बहुत सारा त्याग, तप, जैसे न्याय करना पड़ता है। तो दिखावे से अलग जाकर आंखें खोलने वाला, इसमें आने वाला सत्य जो हर किसी के जीवन में रहता है, उस सत्य से रूबरू कराने का काम यहाँ पर राजा भोज की आंखें खोलने का काम इस कहानी में सत्य ने किया हुआ है। ठीक है, अब इस कहानी का जो सारांश है या इसका परिचय, हम उसकी कथा को देखते हैं। तो लेखक ने इस कहानी की शुरुआत राजा के बड़ाई या राजा की प्रशंसा राजा के गुणगान से की है, जिसमें उनके दान, धर्म, कीर्ति, धन वैभव या उनके जो भी कार्य है या उनके उनके द्वारा दिए गए जो वचन हैं या उनके साम्राज्य का गुणगान करते हुए इस कहानी की शुरुआत होती है। लेखक लिखते हैं कि राजा भोज एक बहुत बड़ा साम्राज्य चलाने वाला राजा है। उसके पास बहुत सारा धन वैभव है। जैसे हम बोलते हैं ना, सोने और चांदी की खान से भी बड़ी संपत्ति उस राजा के पास है और उसके सामने बड़े बड़े राजा और महिपाल भी सब डरते हैं। राजा भोज के दानशूरता के कारण लोगों में राजा के गुणों की पहल या चहल पहल बहुत ज़्यादा है। गुणों की प्रशंसा बहुत ज़्यादा होती है। दानी कर्ण को भी लोगों ने भुला दिया है क्योंकि राजा इतना सारा दान करता है। इनके न्याय से राजा विक्रम का न्याय भी फीका पड़ सकता है। कोई भी इनके राज्य में न भूखा सोता है, न कभी नंगा रहता है। कोई भी अगर खाने के लिए कुछ भी मांगे तो उनको मोतीचूर मिलता है। मतलब कम की अगर अपेक्षा की तो भी उससे ज़्यादा इनको मिलता है। सभी पकवान खाने के लिए मिल जाते हैं। पैसे मांगे तो अशरफिया मिल जाती है। अर्थात जो मांगा उससे बढ़कर ये राजा दान में देते थे। ब्राह्मणों को एक एक श्लोक के लिए उन्होंने लाख लाख रुपए दिए जाते हैं। एक दिन में एक लाख गोदान और सवा लाख लोगों को भरपेट भोजन देने का काम भी राजा हर दिन करता है। ब्राह्मणों के शटरस भोजन की भी व्यवस्था होती है और उनको वो ये भोजन दिया जाता है और फिर राजा अपने दिन का जो भोजन है वो करता था। राजा भोज सब प्रकार की तीर्थ यात्रा, स्नान, दान और व्रत उपवास भी करता था। राजा भोज ने बड़े बड़े चांद्रयान किए थे और बड़े बड़े जंगल पहाड़ भी घूमे थे। शरद ऋतु की एक संध्या के समय एक सुंदर फुलवाड़ी के बीच स्वच्छ पानी के एक कुंड में जल पक्षी जो थे वो क्रीड़ा कर रहे थे। वातावरण का वर्णन बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर लेखक ने किया है और राजा उसी जगह रत्नजड़ित सिंहासन पर कोमल तकिए के सहारे बैठकर चाँद को देख रहे थे। एकांत में ये सोच रहे थे कि मैंने अपने कुल के लिए बहुत कुछ किया है, क्योंकि हर कोई कहता है कि मैं बहुत कुछ कह रहा हूँ, लेकिन उसका हिसाब कौन रखने वाला है? भगवान। तो यहाँ ईश्वरीय जो शक्ति होती है, उस ईश्वरीय शक्ति को जैसे उस शक्ति की कल्पना करना या उस शक्ति को पाने की कोशिश करना या अपने आप को मैं बहुत बड़ा महान हूँ, बहुत बड़ा दानी हूँ, बहुत बड़ा दानशूर हूँ, बहुत बड़ा पुण्य आत्मा हूँ, ऐसा कहना एक अलग बात होती है। तो राजा को लग रहा है कि मैंने अपने कुल के लिए बहुत कुछ किया है। एकांत में ये सोचा जा रहा है और प्रकाश ही प्रकाश अपने जीवन में किया है। अंधकार जैसे है ही नहीं, जैसे सूर्य की जो किरणें होती है उसका किस तरह प्रकाश आता है ज़मीन पर, वैसे ही मेरे द्वारा किए गए अच्छे कार्यों का प्रकाश मेरे कुल पर अचानक या जैसे भी हो पड़ेगा। क्या मनुष्य और क्या जीव जंतु, सभी के लिए इन्होंने कार्य किया है, सबके लिए अपना संपूर्ण जीवन इन्होंने गंवाया है। व्रत उपवास करते करते अपने फूल जैसे शरीर को इन्होंने कांटा तक बना दिया है। जितना राजा ने दान किया है वह किसी के ध्यान में भी नहीं आया होगा और किसी ने सोचा भी नहीं होगा। जहाँ पंछियों ने पर भी मारा नहीं होगा, उन तीर्थ स्थानों की राजा ने यात्रा की है। ये बात यहाँ पर बहुत ही बड़ी अतिशयोक्ति के माध्यम से कही है। जहाँ पंछी भी नहीं जा सकते वहाँ राजा जाकर आए हैं, मतलब अपने आप को बहुत अभिमानी कह रहे हैं। इस संसार में राजा भोज से बढ़कर कोई भी पुण्यात्मा नहीं होगी। वे देवताओं पर दावा कर सकते हैं, स्वर्ग पर दावा कर सकते हैं, इनको कोई दोष दे ऐसा हो ही नहीं सकता। तभी दीवान उनके जो होते हैं वो आते हैं, आकर साष्टांग दंडवत करते हैं और राजा ने जो सड़क के किनारे जो कुएँ खुदाने का जो आदेश दिया था और उसके लिए बहुत सारे आसपास सड़क के दोनों किनारे पर पेड़ लगाने का जो आदेश दिया था, उसके लिए सारे जो काम है वो तैयार हो गए हैं और सड़क के किनारे आम के बाग भी लगाए हैं। जो भी राही उस कुएँ का पानी पीता है और उस आम के पेड़ के छाँव में बैठता है तो राजा को आशीर्वाद देता है और आशीर्वाद दिए बिना नहीं रहता। राजा ये बात सुनकर अति प्रसन्न होता है और दान की संख्या में और जो बढ़ोतरी करने की घोषणा करता है। जो दान पहले पाँच को मिलता था, अब वो पाँच हजार को मिलना चाहिए, ऐसे राजा ने आदेश दिया। जो जिनको पहले रज़ाई मिलती थी उस जगह अब शाल और दुशाला देने की बात भी राजा ने की। फिर इमारत के एक दारोगा आया और उसने राजा को खबर दी कि उन्होंने जो मंदिर बनाने का हुक्म या आदेश दिया था उसका काम चल रहा है, उसकी नींव आज भी आज खुद गई है और पत्थर गड़े जा रहे हैं और लुहार अपना लोहा तैयार कर रहा है। राजा फिर उसकी तरफ देखता है और कहा, वहाँ लोहे का क्या काम है, मतलब पत्थर और लोहे का वहाँ क्या काम, वहाँ संगमर और संगमूसा ऐसा एक शब्द प्रयोग किया है। वहाँ उस पत्थर से या संगमर इस पत्थर से मंदिर बनाया जाएगा, लोहे के बदले सोने से काम किया जाएगा। जिस मंदिर को देखकर भगवान भी प्रसन्न होने चाहिए, इतना सुंदर मंदिर बनाने का आदेश राजा अपने जो कामगार जो लोग हैं उनको देता है आदेश। और राजा की कीर्ति संपूर्ण संसार में फैलनी चाहिए। अब यहाँ पर एक बात स्पष्ट है कि राजा वो मंदिर इसीलिए बनवाना चाहता है कि वह उसकी कीर्ति या उसका नाम, उसका शौर्य सब तरफ फैलना चाहिए और प्रसिद्धि पाने के लिए ये करना चाहता है, बल्कि इसलिए नहीं कि राजा भगवान के प्रति समर्पित है, समर्पित होकर भगवान के लिए एक घर बनाया जा रहा है, ऐसा नहीं है। तो ये अपने स्वार्थ के लिए चल रहा है। ये सुनकर वहाँ का सारा दरबार खुश हो जाता है और धन्य हो महाराज के नारे लगने लगते हैं। मानो कलयुग में सत्ययुग बना दिया हो ऐसा माहौल लगता है, जैसे धर्म का उद्धार करने के लिए राजा भोज का जन्म हुआ है, ऐसा भी कोई कहता है। जनता ये कहने लगी कि आपस में बढ़कर अब इस राजा से बढ़कर दूसरा कौन हो सकता है। राजा ही अकेला है जो इस धरती पर सारे कार्य करने के लिए जन्म उसने लिया है। दरबारियों ने पहले ही राजा को धर्मराज ये कहा था, मतलब धर्मराज कहकर सब लोग राजा को पुकारते थे। राजा भोज के बारे में आगे लेखक लिखते हैं कि व्यास जी की कथा जो थी वो आरंभ की गई थी। भजन कीर्तन होने लगा था, रात होने लगी थी, महाराज के सोने का समय हो गया था। व्यास जी की कथा कहते थे पर राजा को नींद आ रही थी। राजा उठकर अपने रहनिवास में जहाँ विश्राम की जगह है वहाँ जाते हैं। कहाँ जड़ाऊ पलंग पर फूलों की सेज सजी हुई है, राजा वहाँ पर सोता है। रानियाँ पैर दबाने लगती है। तब नींद में राजा को एक स्वप्न आता है। अब उस स्वप्न में जिस तरह इस कहानी का शीर्षक है राजा भोज का सपना, तो इस सपना, इस कहानी में तो राजा भोज का स्वप्न किस तरह रहता है ये यहाँ से शुरुआत होती है। वह संगमरमर से बना हुआ मंदिर बिल्कुल तैयार हो चुका है। उस मंदिर का नक्काशी काम बहुत ही बारीकी से, कुशलता से किया गया है। उस मंदिर का वर्णन भी बहुत बारीकी से लेखक ने किया है। उस पर किस तरह चित्र बनाए जा रहे हैं, हाथी, घोड़े, पाल के, मतलब बहुत सारे चित्र है, फूलों के, पेड़ों के, पक्षियों के, प्राणियों के, अद्भुत कला का वर्णन है। उस मंदिर के पास सैकड़ों कपूर के दीप जलाए जा रहे हैं। राजा ने देखा तो वह घमंड के मारे कभी ऊपर, कभी नीचे, कभी दाएँ, कभी बाएँ, इस तरफ देखता है कि उसको लगता है कि मेरे कारण ये सब हो गया है। मतलब अभिमान और घमंड, अहम राजा में आ जाता है और सोचने लगा कि अब मुझे कोई स्वर्ग में जाने से नहीं रोक सकता। मैं पवित्र पुण्यात्मा हूँ, मैं पवित्र पुण्यात्मा नहीं हूँ, ऐसा कोई नहीं कह सकता। मुझे अपने कर्मों पर पूरा विश्वास है और मुझे किसी दूसरे से काम नहीं पड़ सकता, ऐसा भी राजा सोचने लगता है। उसी समय राजा अपने अपने के मंदिर में खड़ा खड़ा देखता है कि एक ज्योत सी आसमान से नीचे या धरती की ओर आ रही है। उसका प्रकाश हजारों सूर्य से भी अधिक है और वहाँ पर सूरज को बादल घेरते रहते हैं, वैसे ही उस जोत को एक घूंघट ने घेर रखा है और राजा उसको देखते ही भयभीत हो जाता है, कांप उठता है। राजा ने अपनी लड़खड़ाती जुबान से उस दैवी शक्ति को पूछा कि हे महाराज, आप कौन हैं और मेरे पास आप किस प्रयोजन से आए हैं? उस देवी पुरुष या उस देवी शक्ति ने बादल जैसी गर्जना करते हुए राजा को उत्तर दिया कि मैं सत्य हूँ, मैं अंधों को आँखें देता हूँ। आँखों के आगे जो धोखे की पट्टी रखी हुई है या पर्दा गिरा हुआ है, उस पर्दे को हटाने का काम मैं करता हूँ। मैं सत्य हूँ, मैं भ्रम को मिटाता हूँ, नींद से जगाता हूँ और आगे हिम्मत है तो मेरे पास आ जा और मनुष्य के मंदिर जैसे मन में जो भेदने का प्रयास है वह मैं कर सकता हूँ और भेदने की कोशिश तुम मेरे साथ कर सकते हो। राजा के मन में अजीब सी दहशत जैसे निर्माण हुई। सत्य राजा भोज से कहता है, वो जो दिव्य शक्ति है उसका नाम है सत्य, और वो सत्य कहता है कि भोज अगर तू नहीं डरता है तो आजा मेरे पास, मैं तुम्हें सत्य से अवगत करा दूंगा। तुझे तो अपने ही मन का हाल जानने से भी तू डर रहा है। भोज राजा उसे कहता है कि मैं नहीं डरता, मैं भी चाहता हूँ कि मेरे मन को कोई पढ़े, अच्छी तरह से जांचे। मैंने कितने व्रत उपवास करके अपना शरीर सुखा लिया है, कितने दान धर्म करके सारा मेरा जो खजीना था वो खाली कर दिया है। कई तीर्थ, नदी, तालाब या तीर्थ स्थानों पर मैं जा चुका हूँ। मैं मनुष्य की नज़र में एक पवित्र बन चुका हूँ, पवित्र आत्मा हूँ। और सत्य बोलता है कि तुम ईश्वर की नज़र में क्या हो? मनुष्य के नज़र में हम जान सकते हैं कि मनुष्य स्वार्थी होता है, उसकी चाह पूरी हो जाती है, अगर उसे कुछ मिलता है तो वो सामने वालों को अच्छा ही अच्छा बोलेगा, मुंह पर तो सब लोग अच्छे ही बोलते हैं। तो मनुष्य क्या कहता है ये मायने नहीं रखता, लेकिन ईश्वर की नज़र में तुम क्या हो, ऐसा वो प्रश्न करता है। तुम मेरे साथ आ जाओ, मैं तुम्हारी आंखें खोल दूंगा। फिर वह निदान राजा सत्य के साथ उस मंदिर के एक बहुत बड़े ऊंचे चढ़ान की ओर चला गया और वहाँ जाकर वहाँ से जो सारा उसका बाग या बगीचा उसको दिखलाई देने लगा। सत्य ने राजा से कहा कि मैं तुम्हारे पाप कर्म तो नहीं बताऊंगा, तुम ही बताओ कि तुमने अपने जीवन में क्या-क्या पुण्य कमाए हैं, पुण्य कर्म कौन-कौन से किए हैं और कहाँ किए हैं, जिससे सर्वशक्तिमान जो भगवान है, ईश्वर है, जगदीश्वर है, हमारा कर्ता है, तुमसे संतुष्ट होगा। राजा ये बात सुनकर अत्यंत प्रसन्न हुआ, क्योंकि उसे अपने कर्मों पर बहुत बड़ा विश्वास था। जैसे उसके मन की बात किसी ने कही हो, उसे लगा पाप तो मैंने किए या नहीं किए पता नहीं, पर पुण्य तो बहुत मैंने कमाया है।
जिसके आगे सब मेरे पाप धुल जा सकते हैं। राजा को अपने सामने तीन बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे फलों से लदे हुए पेड़ दिखाई दे। राजा ने उस देवी शक्ति को कहा कि मैंने ईश्वर की भक्ति और जीवों की दया के लिए, अर्थात ये तीन पेड़ जो मनुष्य और जीवों की दया के लिए बनाए हैं या लगाए हैं, इसे लगाने के लिए मैंने दान, न्याय और तप से उसको प्रभावित किया है। लाल, पीले और सफ़ेद तीन पेड़ है। उन तीनों प्रकार के ये पेड़ थे। पहले लाल पेड़ के पास सत्य राजा को लेकर जाता है। यह राजा के दान से लगे हुए थे। सत्य ने बताया कि मैं जब इस पेड़ के पास से आया था या गुजरा था, तब यह पेड़ एक ठूंठ की भांति निरह था, खाली था, उसको फल नहीं थे, लेकिन ये सिर्फ तुम्हें दिखाने के लिए लगाए गए नकली फल है, जो तुमने प्रशंसा पाने के लिए और अपनी कीर्ति फैलाने के लिए ये लगाए हैं। सत्य ने उस पेड़ को जैसे ही छुआ, उस पेड़ के जो सभी फल हैं एक के बाद एक गिर जाते हैं और ओलों की तरह गिर जाते हैं। धरती सारी उस पेड़ के कारण लाल हो जाती है। अर्थात जो कुछ राजा ने दिया वह सिर्फ दिखलाने के लिए और मनुष्य से प्रशंसा पाने के लिए किया था। ईश्वर की भक्ति और जीवों की दया से उन्होंने कुछ भी नहीं किया था। दूसरे सफ़ेद पेड़ के पास जब राजा और सत्य जाते हैं तो उसका भी वही हल होता है। मनुष्य अपने कर्मों के हिसाब से मन की भावनाओं में विचार करता है। जिस तरह कर्म किए जाते हैं वैसे ही भावनाएं मनुष्य के मन में उमड़ने लगती हैं और ईश्वर मनुष्य के कर्मों का हिसाब रखता है। न्याय राजा की धरोहर होता है। जिस राज्य में न्याय नहीं, वह एक बूढ़ी स्त्री के दांतों की तरह हो जाता है खोखला राजा, क्योंकि वो हिलने लगती है दांत। अगर दांत हिलने लगे तो पूरी तरह राज्य भी हिल जा सकता है। सत्य राजा को कहता है कि तेरा न्याय स्वार्थ सिद्ध करने के लिए और सांसारिक सुख की इच्छा पाने के लिए हुआ था या किया गया था। भोज सत्य की बातें सुनकर पसीना पसीना हो जाता है। उसे समझ में नहीं आता कि ये हो क्या रहा है और वह आंखें नीची कर लेता है। जब तीसरे पेड़ की जो पारी आती है, सत्य का हाथ लगते ही उसकी वही हालत हो जाती है जो पहले दो लाल और पीले जो पेड़ की हुई थी। राजा लज्जित हो जाता है। सत्य का हाथ लगा तो जैसे ही वो फल जैसे चिपके हुए मोम से जैसे चिपके हुए फल हैं और जैसे ही कोई किरण या प्रकाश उस पर पड़ जाती है तो मोम पिघलने लगता है और मोम मोम अगर पिघल गया तो सारे चिपके हुए फल टूट जाते हैं, गिर जाते हैं। वैसे ही अपने कर्म है, ऊपर से जो दिखावट है या दिखावेबाजी है, हम जो ढोंग करते हैं वो ढोंग ज़्यादा दिनों तक नहीं टिक सकता। उस पर अगर सत्य का प्रकाश गिर गया तो वो पिघल जा सकते हैं। तो यहाँ आँखें खोलने की बात राजा से सत्य ने की है। राजा अत्यंत लज्जित होता है। सत्य ने राजा को कहा कि मूर्ख, इनके भरोसे तुम स्वर्ग की कल्पना कर रहे हो, इनके भरोसे तुम स्वर्ग पर दावा करने चले थे। ये तुम्हारे तप के बल पर नहीं तो अहंकार के कारण लगे हुए हैं। जिन मंदिरों के मुंडेर से तुम जानवरों को देख रहे थे, जो दूर बहुत ही सुंदर जैसे प्रतीत हो रहे थे, वह सड़ रहे हैं। उसकी बदबू से राजा का सिर भिन्ना जाता है। दो एक में तो जान थी, लेकिन वह उठ नहीं पा रहे थे। सत्य ने राजा की आंखें खोली और कहा, ईश्वर की आराधना शुद्ध हृदय से, निर्मल मन से, निस्वार्थ होकर प्रार्थना करने से ईश्वर भी प्राप्त होते हैं और ये ईश्वर अपनी सभी प्रार्थनाएं सुन लेता है। तुमने जो कुछ किया वह सब अपने लिए किया है, अपने स्वार्थ के लिए किया है, अपनी सांसारिक सुख के लिए किया है। फिर सत्य राजा को उस मंदिर में लेकर गया है जिस मंदिर बनाने का आदेश राजा ने दिया था। उस मंदिर के अंदर चले जाने के बाद राजा के मनोरूपी मंदिर को जांचा जाने लगा। चांदी की चमक फीकी पड़ने लगी, सोने की दमक जैसे उड़ गई थी, जवाहिरों की जगह केवल दाग पड़े हुए थे और देख रहे थे। राजा को कुछ नहीं समझ में आ रहा था। राजा ने सोचा कि एक दाग किसके हैं। ये प्रश्न उन्होंने बहुत ही बारीक आवाज़ में, बहुत ही धीमी आवाज़ में राजा को पूछा। तब सत्य ने कहा, यह तुम्हारे मुख से निकलने वाले कटु वचन है, दुर्वचन है, जो दूसरों के मन को हमेशा आहत करते हैं। दूसरों को नीचा दिखाने के लिए तुमने बोला गया झूठ और अपना पैसा, धन दौलत, रुपया पाने के लिए किया गया षड्यंत्र, अधिक लाभ पाने के लिए किया गया प्रयास, अपनों को औरों से अच्छा और औरों को अपने से बुरा बताने के लिए बनाई गई बातें, यह सब तुम भूल गए हो। अर्थात बोली और ठोली गोली से भी अधिक होती है और ये गोली तेरे तानों ने कितनों की छातियों से पार कर दी गई है, जिसके कारण ये दाग पड़े हुए हैं। अहंकार, स्वार्थ, अश्रद्धा और जिसकी ईंट का पत्थर यहाँ प्रकट होता है। राजा के आसपास चमगादड़ों, भनगे, पतंगों, पंख वाले सांप, बिच्छू, बहुत सारे कीटक आ जाते हैं। राजा घबरा कर चिल्ला उठता है। सत्य ने कहा, यह तेरी बुरी कामों का और वासना का प्रतीक है। ये इसी कारण आए हैं। दोष, लोभ, द्वेष या पाप हो, अभिमान हो, अहंकार हो, इसके कारण ही इनकी संख्या बढ़ रही है। क्या तेरे मन में कभी ये नहीं आया कि किसी पराई स्त्री को देखकर तुम्हारा या पराई स्त्री पर तुम्हारा कभी दिल नहीं आया? राजा ने गहरा निश्वास छोड़ा और सोचा, इस संसार में निष्पाप रहना बड़ा कठिन कार्य है और जो पुण्य करना चाहता है उसे भी उसके कामों में भी पाप निकल आता है। इस संसार में पाप से रहित कुछ भी नहीं है। ईश्वर के सामने पवित्र पुण्यात्मा कोई भी नहीं है। आगे सत्य ने राजा को ये आईना दिखाया जो संगमरमर से बनाया गया था। राजा को इस आईने में सब अपने जो पुराने कर्म किए थे वो दिखाई देने लगे। जहाँ दान देना चाहिए वहाँ न देकर जो राजा प्रशंसा पाकर खुशामद करने वालों को, वाहवाही करने वालों को दान देता था, उनको वो दान दिया गया था। राजा बहुत कुछ कर सकता था, लेकिन कभी गाँव इलाकों के किसानों की मदद के लिए उसने कुएँ खुदवाने का आदेश नहीं दिया। राजा ने अपने उम्र में किए गए सब पाप उस आईने में साफ दिखाई देने लगे। राजा घबराकर सत्य को आगे दिखाने से मना करने लगा। भले ही राजा ने वह मंदिर पाप के कारण बनाया या पुण्य के कारण बनाया, लेकिन बनाया तो भगवान के लिए था। तब सत्य ने राजा से प्रश्न किया कि क्या भगवान इस मंदिर में बैठा है? सबसे बड़ा प्रश्न, क्या भगवान इस मंदिर में बैठा है? अगर इस मंदिर में राजा ने भगवान को बिठाया होता तो ये मंदिर अशुद्ध कैसे होता? जब राजा ने देखा तो वहाँ उसी मंदिर में भगवान की मूर्ति के जगह पर राजा की मूर्ति है और उस पत्थर की मूर्ति जो गड़ी हुई है राजा की, वह अभिमान की टोपी पहने हुई है। सत्य ने कहा, तुमने प्रतिष्ठा पाने के लिए अपने आप की ही पूजा की है, न कि भगवान की। सत्य के इस शब्द से संपूर्ण धरती कांपने लगती है, आकाश में ध्वनि निकलने लगती है, मंदिरों की दीवारें गिरने लगती है, जैसे मानो इस पापी राजा को कोई दबा लेना चाहता है। जब आ, सारी तरफ त्राही त्राही मच जाती है, राजा चिल्लाने लगता है और उसी चीख में उसकी आँख खुल जाती है। राजा का सपना वहीं पर समाप्त होता है और टूटता है। आगे कहानी में राजा की जब नींद खुली तब चिड़िया चहचहा रही थी, एक और मंद सुगंध पवन चली आ रही थी और दूसरी ओर बीन और मृदुंग की ध्वनि गूंज रही थी। राजा को कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। उठते ही उन्होंने पहला हुक्म ये दिया कि इस राज्य में जो कोई अच्छे पंडित है उनको तुरंत दरबार में हाजिर किया जाए। उस समय वशिष्ठ बृहस्पति के समान जो भी पांडित्य में पंडित थे उनको बुलाया गया। उनके समान जो प्रख्यात पंडित थे उनको राजा के सामने हाजिर किया गया। राजा ने रात को एक सपना देखा था, वो पूरा।
राजा बता देता है और उस सपने का अर्थ क्या हो सकता है, यह उन पंडितों को पूछा गया। पंडितों से यह पूछे जाने पर उसमें उस स्वप्न या बुरे सपने पर क्या उपाय करना चाहिए या जिससे पापी मनुष्य को ईश्वर के कोप से छुटकारा कैसे मिले, उस पर क्या उपाय होना चाहिए। उन तीनों पंडितों में से एक सबसे बड़ा बुजुर्ग या बूढ़ा पंडित था। उसने राजा को जवाब दिया कि महाराज, यह भय तो आपके शत्रुओं को होना चाहिए। आप जैसे पवित्र पुण्यात्मा में यह संदेश क्यों उत्पन्न हुआ? पंडित आगे स्तुति कर ही रहा था कि राजा ने क्रोध में आकर उस पंडित को कहा कि आप चुप रहिए और अपने घर की राह पकड़ लीजिए। राजा ने कहा कि आप लोग फिर मेरे आंखों पर वही धोखे की पट्टी लगवा देना चाहते हैं, आंखों पर पर्दा डालना चाहते हैं, जो पर्दा सत्य ने मेरे आंखों से उठाया था। फिर दूसरे पंडित ने कहा, महाराज, परब्रह्म परमात्मा जो आनंद स्वरूप है, उसकी दया असीमित है, वह क्या हमारे इन छोटे छोटे कार्यों का हिसाब रखेगा? राजा ने बड़ी आंखों से उसको देखा और उस पंडित को भी घर की राह लेने के लिए मजबूर कर दिया। जो जैसा करता है उसे वैसा ही फल मिलता है। तीसरा पंडित मुंह खोलने ही वाला था कि राजा ने उसे चुप करते हुए कहा कि मैं कल आप लोगों की बात मान सकता था, लेकिन आज नहीं। आदमी को फुसला लेना बहुत आसान बात है। हम किसी को भी अपने बातों में या बातों में ला सकते हैं, वश में कर सकते हैं, लेकिन अंतर्यामी परमात्मा को अपने बातों में लाना आसान नहीं है। वो उसके पास सब आईने की तरह साफ है, अपने कर्मों का पूरा हिसाब है, अच्छे कर्म बुरे कर्म ये सब वो जानता है। निदान राजा ने अपने सपने में जो कुछ देखा था वह सब जैसे कि वैसे उस पंडित को सुनाया। पंडित सुनकर अवाक होकर सिर झुका लेता है। राजा निराश हो जाता है। उन पंडितों के साथ एक बिना बुलाए एक परदेसी जबरदस्ती घुस आया था। वो राजा को कहता है कि महाराज, हम लोगों का कर्ता जो दीन बंधु कृपा सिंधु है, उसे निर्मल मन से मदद मांगिए, सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। लेखक ने कहानी के अंत में कहा कि सुधी पाठक जनों को कि पूछा है कि क्या आप भी राजा भोज की तरह पाप से छुटकारा पाने के लिए भगवान को ढूंढ रहे हैं या उपाय ढूंढ रहे हैं और भगवान से उसके मिलने की प्रार्थना कर रहे हैं, तो भगवान शीघ्र ऐसी आपको बुद्धि दे और वो पाठक जनों को आशीर्वाद भी देते हैं। और यहाँ पर ये कहानी समाप्त हो जाती है। राजा भोज का जो बुरा सपना था, हम बुरा बोलेंगे या अच्छा, लेकिन सपना ऐसा था जिससे राजा की आंखें खुल जाती है और उसने अपने जीवन में जितने भी पाप कर्म किए थे उससे छुटकारा पाने के लिए उपाय ढूंढ रहा था। तो व्यक्ति पहले पाप कर्म करता है, बाद में उससे निकलने का उपाय सोचता रहता है, ढूंढता रहता है। तो कर्म करने से पहले ही विचार करना चाहिए। कर्म करने के बाद तो कुछ भी हासिल नहीं होता, क्योंकि वो हिसाब एक बार दर्ज किया जाता है और दर्ज किया गया वो हिसाब बाद में मिटाया नहीं जा सकता। इसलिए पाप हो या पुण्य, बहुत सोच समझ कर करने चाहिए। हमेशा हमें निस्वार्थ होके, अहंकार रहित, अभिमान रहित होकर जीवन जीना चाहिए। झूठ, फरेब, षड्यंत्र, इससे हमारे जीवन से बहुत दूर कर देना चाहिए, क्योंकि जीवन एक बार मिलता है। राजा है तो उसको चिंता है, हम तो बहुत एक सामान्य व्यक्ति हैं। तो इस कहानी से हमें इतना ही बोध मिलता है कि कहानी बहुत आदर्शवादी है। व्यक्ति ने अपने कर्मों पर विश्वास रखना चाहिए। कर्म अच्छे रहे तो उसके, उसका फल भी बहुत अच्छा ही मिलेगा। ठीक है, तो राजा भोज का सपना ये कहानी यहाँ पर समाप्त हो जाती है। आप लोगों को ये कहानी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।